हेलो स्टूडेंट आज आपाँ टॉपिक डिस्स करना कनेक्शन ओफ जैंपर्स एंड डेड़ेंड क्लैंप्स पहलो आपाँ डिस्कस करांगे कनेक्शन ओफ जैंपर्स की हुंदे जैंपर की हुंदे या ken ten जदो अपा कंड़क्टर कोई इंस्ताल कर देया तर्या ध्यर्क ब方ने या रेक एक किलो आपा उभाजल लो सेथा अपा अ कंड़क्टर नो कॉंट्रिटि नोग खतम कर देन्या जैंपर लेकोई फेसके शेट हैँनट सेगिंग तांकि जड़ी सेगिंगा हो प्रॉपर रवे जादा सेग ना हो वे अपना शोर्टर लेंग्थ आफ कंड़क्टर दी लोड करेंदी है उपा जेंपर कहने है की च्रक्रड लंग्ध आफ कंड़क्टर दी लोड पेंदी दूझे कंड़क्टर ना कनेक्ट कारें दी मालों आप fakrien wait 1 इंड करता है एक एंड ते जाके उनु अपन किलोमेटर दे बखवते आके ऊपोल दे होते आप उनु अट करता उदा उस तो बाद उसे पोल दे दुझी साइड दे होते आपँ कंड़क्टर दी नमी लैंग्थ नूस्टार्ड करके उनु किते एंड गीता बट उना देविच connectivity बनो अनवास थे जिड़ा piece of conductor आपा जोड़ देया नाल उनु आपा की कहने है जमपर, connecting jamper a jamper should be made of same material जिड़ा jamper आहो, same material दा होना चाहिए दावा, same size दा होना चाहिए दावा and should have same current carrying capacity थे होदी current carrying capacity same होनी चाहिए दिया as that of the line conductor जिड़ा अपना conductor, line conductor पाया होया जमपर should be fixed to line conductor with a suitable clamp, jamper जिड़ा हो suitable clamp दी मदद दे नाड़ा पा, connect करना मा for HV line the jamper should be arranged in such a way that under maximum deflection of conductor there is minimum clearance of minimum clearance of 0.3 meter केंदे जदों high voltage lines दी अपा गल कर देयां उस दोरान जड़ा जड़ा जमपर दे एक गला दा ख्यार रखना जरूरी हो वे जड़ी हो दी minimum clearance हा, minimum clearance मतलब जड़ा अपना conductor दी minimum clearance अपा जड़ा rules दे विच भी discuss कीता जड़ा जड़े अपनी clearance पोल तों जड़े अपने पोल दे उते लगे होया उनना दे नाड़ों दूरी बना के जड़ी रखनी हां वे जड़ी के निया 0.3 मीटर होनी चाहिए दिया between the line and other metallic parts जड़ा line जमपर ते metallic parts जड़े metallic components लगे होया कोई भी अपनी insulator लगया है उदे नाड़ कोई पत्ती लगी होया आयरंदी metallic जड़ी पत्ती लगी होया जहां कोई होर components लगे होया उनना तो जड़ी हो दूरी बना के रखनी है next the T of a line should be taken only from the pole and not from the middle of the line जड़ा T of चक्णा मा हो, pole दे end तो ही चक्णा मा आपा ते middle line तो नहीं आपा चक्णा the connection of main line to T line should be made by using PG clamp ते जड़ा T pointer बनाना मा हो, हमेशा PG clamp पदी मदद देना connect करने है PVC sleeves are provided on a jumper to avoid bridges जड़े PVC conductor आपा यूज करने है जड़े की insulated conductor आओ यूज करने है जड़े कि या इदर अपने जड़ा zoom करके देता हुया ओदे च देखो दो side insulator लगे हुया एक इदर ली side है एक इदर ली side है जड़े 2 side insulator लगे है जड़ा बचाले connecting conductor यूज कीता गया आपा की कहने है जैंपर कहने है एक दा ही आपा distribution line दे वेच देख लेने है जमिया 11 के भी लाइन है जड़े channel दे दो side दो लाइन सारी है ते ओना दे बचाले तिने फेसां दे बचाले connecting jamper लाए हुया एदा दूरी maintained रखी जा दिया भाई अपने जड़े है अपना connecting jamper आ ओ किसे metallic part देना और टाच ना हो करें यह हो गया अपने connecting jamper next अगया पर discuss कर दियां dead ends dead ends की हो दिया the overhead system by which the energy reaches at the consumer premises divided into two distances parts by a transmission and distribution system कि अपने energy जड़ी या consumer तक पहुंच आण वास्ते दो different तरह ने डिवाइड कीता गया आपका एक transmission through ते एक distribution through मतलब एक जगा तो दूजी जगा ते लेकर जान वास्ते जड़ी वोटे transmission line आप डिसकस कर चुकियां की हों दियां transmission system की या ते distribution system की या थोड़ा या brief ते विच मैं थोड़ा sorry explain थोड़ा या हूर कर देना मैं transmission lines की या जदो एक जगा तो दूजी जगा ते अपां supply energy लेकर जानी है ते distribution की या जदो अपने consumer देवेचे डिस्ट्रिब्यूट करनी है मां supply देनी हो नहीं transmission दिये डिवोल्टे जो आपकार के लेकर जानी है तांकि अपने losses काट सकन ते देच आपा AC system यूज़ कर देयां transmission दिस्ट्रिबिशन सिस्टम देवेचे क्योंकि यह अपनों economical पेंदावा यह अपां previous lecture देवेचे डिसक्स कर चुके हैं जडी overhead lines देवेचे दो तरह दी energy आपा यूज़ कर देवेचे transmission देवेचे डिस्ट्रिबिशन दोना देवेचे dead ends दी जडी load पेंदिया की load पेंदिया at the entire network of transmission and distribution system the conductor have to be dead end many times specially at such place where the line conductor terminate terminate जडी हों किया एट dead end के थे यूज़ किते जान देया जडी हापनी transmission दे दिस्ट्रिबिशन लाइना ओदे चेहे main many times dead ends जडी यूज़ किते जान देया such place where the line conductor terminate जथे भी अपनी जडी line conductor नेया के तो रा बदलना अपना मा ता उथे अपना जडी अपना जड़ा conductor जड़ा sorry dead ends clamps use कर देया there are many ways for dead end of conductor different सरांदे जडी type सा जडी तरू अपन dead end कर देया the dead end assembly should be mechanically strong ते जडी अपनी dead end assembly हो जडी mechanically strong होनी चाहे दिया enough to take all pull all pull the conductor and should be correct side कर वेचर जडी अपना जडी अपना जडी अपना जडी अपना कंड़क्टर हो था पार चक सके ते वो शुड भी correct size दी होनी चाहे दिया कर वेचर हो देच जडा जडा सिस्टम हो प्रपर वेदे नाड़ बने होना चाहे दा जडी साब नाड़ अपना अपना कंड़क्टर एजी ली ओदेचे कैरी कार सकी आप next for lt overhead distribution line shackle insulator usually extend extensively for dead end dead ending shackle insulator अपना यूज का देंदा shackle is always preferred between the conductor are not suitable to undue stress shackle insulator अपना से फिगर देचे 20 cm 10 cm distance देचे आप देचे आपड़क्टर का देचे shackle insulator जडा distribution lines देचे यूज कीता जांदा आज जड़ा cross section देचे लिखाये थे section sorry shackle insulator आपा यूज कार देयां ते एदे उपर दी अपना कंड़क्टर नों कमा आके आ एद्दा दी binding बना आके ते उदे उत्ते दी अपना binding कोल के जड़ी कंड़क्टर नों ACSR कंड़क्टर हुंदा ओधी binding नों खोल के उत्ते दवारे binding मार दन्यां तांकि जड़ा प्रॉपर वे देनाल पूरा आयन नपके नों अधी binding मार दन्यां ते एदा जड़ा सेंटर तो लेके जड़ा पां connection देना मां अगे connecting jamper नों connection देना ओ जड़ी loop बनाओ नहीं है ओधे बचाल दिस्टेंस जड़ा 20 cm ते जड़ा connecting jamper ते कंड़क्टर दे वेचे जड़ा डिस्टेंस आओ 10 cm दा बाकफा राख देयां वेचे डिस्टेंस राख देयां ते इदा ही जड़ी high voltage lines दे होते है अपना हाँ जड़े इदर इंसुलेटर लगे होया जड़े एक्स्ट्रा high voltage line हो दे विचे आपा compressed type dead end से यूज़ कर देयां अग्या पर डिस्कस करांगे जड़े जड़े आए एदा दे इंसुलेटर देनाल अपनी assembly एदा connect हों दिया जड़े assembly dead end assembly connect हों दिया स्प्लेटरू डवल इंसुलेटर जड़े स्ट्रेंग लगी होया दे वेचे एदा ही उपपर ली फिगर दे वेचे जड़ा मल्टी बोल्ट dead end clamp लगया होया आप अगे डिस्कस करांगे वर्दर एदे वेचे डो डिस्का देनाल अपाँ एदा मल्टी बोल्ट dead end connect किता होया आप एदी मदद देनाल जड़ी अपा लाइन होल्ड कीती होई यह जड़ा पार्टा इन्हों आपा dead end कहने हैं जड़ा इंस जड़ेज ओवरहेड लाइन दिफरेंट आपस ऑफ स्ट्रेंग क्लैंप्स आर यूज़ फर डेद देनिग जड़े हाई वोल्टेज लाइन देवेचे अलग लग तरह दे डिफरेंट तरह दे जड़ेंट तरह दे जड़ेंट क्लैंप यूज़ कर देयां चार टाइपस द क्लैंप फोर्थ हैगा कंप्रेज़ ताइप एंड डेद अडं ग्लैंप से जड़े अपन वह यूज़ कर देया है जो मैं फिकर देविज़ डिफरेंट तरह दे डेड़ेंट क्लैंप सुछ दिटे होया अपन ताइपस दे अकॉरडिंग ली डिसक्स कर देयां फस्ट आप conductor medium or light duty transmission lines एजड़े dead ends सा सेंगल बोर्ट से एजड़े मीडियम थे light transmission lines वास्तिय पर यूज़ कर दिया है एदे कोई silent switcher the silent switcher of this type clamps are that they may must have adequate holding power to prevent slipping of the conductor of line conductor at a normal light tension एदे silent feature देविच किया है proper holding दिन देया proper पकड़ बना के राख देया अपने conductor दी तांकि अपना conductor जड़ा हो पूरा weight नूँ carry का देया ते slipping तो prevent बचाओं देया slip होन तो these type of clamps normally used for dead end of ACSR conductors ACSR conductor aluminium conductor steel reinforce जड़ा अपना conductor यूज़ कर देया ओदे वेचे है जड़ा हमेशा जड़े यूज़ किते जांदे सिंगल बोल्ट strain dead end clamp से जड़े आपना यूज़ कर देया नेक्स्ट फर्दर अपना discuss करांगे तू बोल्ट strain clamp यूज़ दो बोल्ट लगे होन देया तू बोल्ट strain clamps are used for dead ending line conductor of main distribution line and light transmission line यूज़े जड़े इस तरह दे जड़े dead end clamps होन देया तू बोल्ट strain clamp यूज़े होन देया वह अपना मेंली distribution lines दे वेचे यूज़ कर देया जन light transmission lines देवेचे जड़िया हल्किया transmission lines मलो 33 kv होगी इना दे बिलो 66 kv अपना जड़ी अपना इस टाइप दे जड़े dead end clamps यूज़े the gripping power of this clamps is more than single bolt strain clamps देया हो हमेशा ज्यादा हूं दिया single bolt clamps देना दो next 3rd यूज़े अपना multi bolt strain clamp मल्टी बोल्ट्स जड़े clamps आपा यूज़ कर देयां multi bolt strain clamps are used for dead end heavy duty transmission line and distribution line ये इस तरहां दे जड़े clamp आपा हमेशा heavy duty जड़े ट्रांस्मिशन लाइना जान दिस्ट्रिबिशन लाइना ओदे जूज़े यूज़ कर दियां जिथे आपने कोई भी आपने कंड़क्टर दा बेट ज्यादा हो जान दावा ओते डाड़निंग करनी आपा ओ ओस प्लेस दे आपा जिड़ा मल्टी बोल्टर स्टेंड टाइप क्लेंप्स यूज़ कर देयां अब यूज़ कि अध प्रवाइड सेफिशेंट ग्रेपिंग पावर जड़ा मिदस देंदावा आपने अनक्टरनों कैरी कान हो जल्टे तो होल्ड हैवी डूटी लाइन कंडॉक्टर अंडर टैंशन किसे भी टैंशन करके जड़ा होल्ड करके रखन वास्ते कंडॉक्टर नूं जेस्टाया जिद्धर नूं अपने नाटबोल्ट बोल्ट लगे होया अगे ट्रेंश टाइप बने होया खाली टाइप जिन्हों अपने जों कड़ेट करके दोवारे कंडॉक्टर देना बाइंडिंग मार देने जमें फिगर देविच आपा पहलो ही डिसकस का चुकी है विजड़ों कंडॉक्टर के दा बेचदी नंगा आके आपाएन नाटबोल नोटाइड कर देने ओए अपर दीकम आके जड़ा इस एर कंडॉक्टर नो दोवारे बैंडिंग मार देने हैं नेक्स्ट टाइप जड़ा लास्ट टाइप अपनी कंप्रेशन टाइप डैड एंड क्लैंप एजड़े क्लैंप सा यूज गिते जांदे जिते हाइव क्लैंप जड़े यूज कर दें इस टाइप साफ डैड़ेंड क्लैंप से यूज फ़र डैडिंग एंड एंडिंग ACSR कंडॉक्टर ऑफ ट्रांस्मिशन लाइन और वोल्टेज अबब 66 के भी यह जड़े इस टाइप से जड़े डैड़ेंड सा है यह हमेशा पां यूज कर जड़ा देयाँ बा स्टेट की बोड टाइड स्टेट की बौड इस टेट अलक्सिती बोर्ड जम है अपने पैस cannon जीड़े पंजाब साईड पंजाबिस्ट लेट स्टेट लेड की बोड बोड ओम है रहे वह स्टेट और पर ऑट मार्लत अ पॉल्ष्ट कॉसेट थे श्टि बोल्ट डेड एंड असेंबली इन लाइन्स ऑफ वोल्टेज अबब 66 के वी एस्टेट बोल्ट क्यों इना ने चूज करदा वा क्योंकि जड़ा स्टेट बोल्ट ने देख्या वा जदों आपां मल्टी बोल्ट यड़ा प्रिबियस अपां थर्ट आइप डिसकस किती है बज देचे फॉल्टिंग कडिशना ज्यादा आ जानिया में लिए फॉल्ट ऑन दा खत्रा हो बाद जानदा वा इस करके जड़ा है अपना कंप्रेशन टाइप डेड एंड क्लेंप से अबब 66 के भी अपां यूज कर देया है इदेच किया कंड़क्टर नूं इंसर्ड एक पकड़ अबना आके जड़ा कंड़क्टर नूं करी करी राक दावा है अब आपने ऐस करके अपने टाइप जड़ेड एंड यूज करते हैं एक जैंपर आपा डेसकस कार चुके हैं जैंपर की जीज़ा जड़ा जदों यह देच की आपां कंड़क्टर नूं बेच ए अपर ले जडी अटी साइड उदे चण्डक्टर नो होड़ कर दने हैं तेघे च कोई चनेक्टिंग जम्पर नी लाऊंदेया पर कनेक्टिंग जम्पर जड़े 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 जी दे जिदे नट बॉल्ट लग गया ओं एक अपर डिस्क्स कर चोकी हैं वह एक पीस ऑफ कंड़क्टर है उनु बिच होड़ करा के एदे इन इंसर्ट करा के जड़ा थले थिमबर टाइप जहां पकेलो वह देज इंसर्ट करा के ते यह नु प्रेस कार दने यह ते एदा ही दूजी साइट ते आप जड़ा जड़ा आपनों कनेक्ट कर दने ते एदा एदे थू जड़ी अपनी सप्लाई हो मुव हों दी रहें दिया जदों की जड़े आपां जैंपर से यांपीजी क्लैंप यूज कर दें हो देचे नटबोल्ट लूज होन देनार जड़ा स्पार्किंग जादा हो जाए इस करके जड़ा 66 के बीद अब आव जड़े हैं कंप्रेशन टाइप जड़े डंड क्लैंप सापां यूज का दिया है यह हो गया अपना टॉपिक थे आज अपने कनेक्टिंग जैंपर है ते देड एंड क्लैंप सदा एक्सटाइम अपने बेक्स्त तॉपिक लेक्त यांगे थैंक्यू थैं